ACL surgery के अंदर नी के ऊपर कितना बड़ा चीरा लगता है, कितने टाके आते हैं, आज हम इसी पे बात करेंगे दोस्तों। तो आजकल ACL surgery दूरबीन मतलब आर्थ्रोस्कोपी से होती है। इसका मतलब ये है कि बहुत ही फाइन इंस्ट्रूमेंट होते हैं, एक पतला लंबा टेलीस्कोप होता है हमारे पास जिसको हम आर्थ्रोस्कोप बोलते हैं। उसको हम कंप्यूटर के साथ जोड़ के कंप्यूटर स्क्रीन पे देखते हुए आपके नी की surgery करते हैं, ACL reconstruction या ACL रिपेयर। इस surgery में क्योंकि ये आर्थ्रोस्कोपी है तो इसमें नी पे बहुत बड़ा चीरा नहीं लगता है। अगर बहुत एक्सपीरियंस सर्जन है तो जनरली नी के अंदर दो छोटे छोटे स्टेप इंसिजन होते हैं जिससे ये surgery पूरी हो जाती है। साथ में क्योंकि ACL का जो ligament है उसको हमें आप ही के हैमस्ट्रिंग टेंडन से बनाना पड़ता है, तो नी के नीचे एक और छोटा एक से दो सेंटीमीटर का इंसिजन लगता है जिससे हम हैमस्ट्रिंग का टेंडन निकाल लेते हैं। तो किसी भी ACL surgery में दो छोटे छेद नी के मीडियल और लेटरल की तरफ, एक होता है व्यूइंग पोर्टल, मतलब वहाँ से हमारा आर्थ्रोस्कोप जाता है, दूसरा होता है वर्किंग पोर्टल जिसके अंदर से हम पतले पतले इंस्ट्रूमेंट्स डालते हैं। इंस्ट्रूमेंट्स में प्लाज्मा वेंट रहता है, इंस्ट्रूमेंट में हमारे जिग्स रहते हैं, फ्लेक्सिबल रिमर रहते हैं, फ्लिप कटर्स रहते हैं और भी कई तरह के सोफिस्टिकेटेड इंस्ट्रूमेंट्स रहते हैं, शेवर रहता है, जिससे कि हम ACL surgery पूरी कर लेते हैं। साथ में उसके नीचे एक डेढ़ से दो सेंटीमीटर का इंसिजन लगता है जिससे हम हैमस्ट्रिंग के टेंडन निकाल लेते हैं। तो ये surgery जैसा कि आप देख रहे हैं बिल्कुल छोटे छेद की मदद से होती है, इसीलिए इसके अंदर ब्लड लॉस नहीं होता दोस्तों, ना इसमें आपको ऑपरेशन के बाद बहुत ज़्यादा दर्द होता है क्योंकि बड़ा चीरा नहीं लगा है। तो ये surgery लगभग कॉम्प्लिकेशन से फ्री है। कौन कौन सी कॉम्प्लिकेशन? ब्लड लॉस नहीं होगा आपको, आपका रिहेबिलिटेशन बहुत फास्ट होगा क्योंकि घाव बहुत छोटे हैं, छोटे छोटे सिर्फ एक एक स्टेपलर लगे हुए हैं। इसका मतलब ये है कि वो बहुत जल्दी हील कर जाएंगे, आपकी चमड़ी को नुकसान नहीं होगा, आपको ब्लड लॉस नहीं होगा, इन्फेक्शन के चांसेस बहुत कम होंगे और आपका रिहेबिलिटेशन बहुत फास्ट हो जाएगा। ये surgery कई तरह से की जा सकती है। ACL reconstruction में बायो स्क्रू या स्क्रू की मदद से रिकंस्ट्रक्शन होता है। दूसरी surgery है all inside with fibre tape internal brace, उसकी मदद से भी ये surgery की जाती है जिसके रिजल्ट और बहुत फास्ट आते हैं। अगर अच्छी तरह से surgery की जाए fiber tape internal bracing से तो आप अगले दिन से ही बिना किसी सपोर्ट के चलते हैं, अगले दिन से ही आपका पैर बैंड हो जाता है। एक महीने में हमारे खिलाड़ी जॉगिंग करने लग जाते हैं और तीन महीने में दोबारा बैक टू गेम चले जाते हैं। अगर आपको ACL संबंधित और भी जानकारी चाहिए तो इस वीडियो में डिस्क्रिप्शन में हमने कुछ वीडियोस के लिंक डाल रखे हैं, आप वो देख सकते हैं, जिससे आपको मालूम पड़ेगा कि सबसे बेस्ट surgery कौन सी होती है, क्या हम बिना surgery के भी ACL को ठीक कर सकते हैं, क्या सिम्टम्स आते हैं जब आपके ACL tear होता है और आखिर ACL क्या है। उसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट रहता है तो आप अपनी एम आर आई हमें WhatsApp कर सकते हैं, हम उसको डिटेल में स्टडी करके बताएंगे आपके ACL के लिए बेस्ट ट्रीटमेंट क्या हो सकता है।